Hello everyone, welcome to Prelim Booster, News Discussion of Only IIS, date है आज की 10th September 2019, अभी तीन साधी तीन बजे के लगबग हमने एक वीडियो अपलोट किया था, प्री कम मेंस बैच के अनाउंसमेंट के लिए, तो जो भी candidate इंट्रेस्टेड हैं उस ग्रूप को जॉइन करने के लिए वो वीडियो जरूर से देख लें, बहुत सारी queries होंगी उनकी, तो वो सभी कुछ resolve हो जाएंगे, उसमें पुरा describe किया गया है कि course कैसा है, कैसे चलेगा, कौन-कौन से subjects कबर हो रहा है और भी बहुत कुछ, देखते हैं आज के basket में हमारे लिए कौन-कौन से important news है, सबसे पहला news है निलगरी तहार से related, आपको positive इस sense में है कि इनके population में इजाफा देखने को मिल रहा है, यह record किया गया है मुकुर्थी नेशनल पार्क, तमिल नाडू में है, यहाँ पर, और 2018 और 2019 के इनके population data को compare किया गया तो बताचला कि 568 से अब यह 612 हो गया है, इसके लावा, पिछले 3 सालों में लगातार यह 87% का इजाफा इनके इस species में देखने को मिला है, और खुशी की बात यह भी है, कि यह इजाफा female goats के तरफ skewed है, मतलब कि female goats जो है, वो जादे इनकी संख्या बढ़ी है, तो इसके बात करें कि what are the factors that are responsible, जिसके बात करें कि इनके population में increment देखने को मिला है, सबसे पहला, कि ज इसे जगों को tourist से बिल्कूर अलग रखा गया, even यहाँ पर poaching भी ban कर दिया गया था, दूसरा, कि यहाँ पर जो भी invasive flora थे, उनके spread के लिए भी बहुत अच्छा काम किया गया, invasive species वो species होते हैं, जो कि native land के नहीं होते हैं, मतलब कि अगर यह land में हम कोई invasive species देख रहे हैं, तो वो इस land की पैदाइश नहीं है, वो कहीं और land से है, जो कि यहाँ पर आ गया है, और यहाँ के जो local species हैं, उनके life को threaten कर रहा है, तो उसको हम लोग invasive species बोलते हैं, यहाँ पर invasive flora के spread की बात की गई थी, जिसको हमने कम किया है, इसके लाब निलगरी थाहर की specific लिए बात कर करता है, इसको disturb करता है, तो उसको concerned authority highest penalty के साथ charge कर सकती है, इसके लाब आप देखते होगे कि निलगरी ताहर जो की male category के होते हैं, वो ऐसे male category के निलगरी ताहर के peat पर एक light gray area का patch होता है, जिसको हम लोग saddle भी बोलते हैं, जैसे कि आपको पता होगा ना, घोड़े की अगर पीट होती है, तो यहाँ पर हम कुछ गदी रखते हैं और इसके उपर बैठते हैं, तो इसको saddle बोलते हैं, तो यहाँ पर जो male निलगरी ताहर है, उसके इस वाले portion पे, peat के saddle वाले portion पे, light gray area का एक patch होता है, जिसलिए हम इसको saddle peak के नाम से भी जानते हैं, यह Tamil Nadu का state animal है, इसलिए हम इनको तमिल नाडू और केरला में भी इंडमिक बोल सकते हैं, इंडमिक अगर कभी भी UPSC आप से यह question पूछती है, कि इंडमिक होना और मिलना अलग अलग बात होता है, इंडमिक मतलब यह यहीं पर पैदा हुए है, यहीं पर पले बढ़े हैं, अगर हम इनको क लेकिन वो उस टाइम पर इंडमिक इस्पेसिस के नाम से नहीं जाने जाएंगे, बात करते हैं मुकुर्थी नेशनल पार्क पे जहां पर यह population increment देखने को मिला है, यह तमिल नाडू के नदर्न वेस्ट कॉर्णर पर situated है, आप अगर तमिल नाडू का मैप थोड़ा सा इस system है, वो affected होगा, इसके अलावा, इसके importance के चलते, इसलिए हमने इसको पहले निलगरी ताहर नेशनल पार्क का नाम दिया था, और अब इसको मुकुर्थी नेशनल पार के नाम से जानते हैं, यहाँ पर हम देखने की बड़े-बड़े mountain grasslands हैं, shrub lands हैं, जिसको हम लोग शोल शोलास के नाम से जानते हैं, शोलास क्या होते हैं, शोलास are basically stunted tropical mountain forest, जो की valleys में found होते हैं, यहाँ पर हम लोग rainfall भी काफी अच्छा देखते हैं, उचे altitudes पर होते हैं, winds भी बढ़िया चलती हैं, और near freezing temperature होते हैं, तो इसलिए बहुत ही बढ़िया climate होता है, जहाँ पर यह न पाए जाते हैं, लेकिन basic attraction जो है, वो निलगरी ताहर ही है, part of निलगरी biosphere reserve, मतलब कि एक तो हमने देखा कि निलगरी national park है, निलगरी ताहर national park, और एक है निलगरी biosphere reserve, इसमें confusion नहीं लेना है, biosphere reserve बहुत बढ़ा area होता जिसमें बहुत सारे national park, wildlife centuries आ सकते हैं, तो इसके अं national parks, मुदु मलाई wildlife sanctuary, बांधिपूर national park, नगर होल national park, और वाइनाड wildlife sanctuary, और silent valley, अब आपको लग रहा होगा कि क्या ये सब नाम हमें याद करने पड़ेंगे, तो इसका answer के लिए आप इस question को देखें, जो कि UPSC 2019 में पूछा गया है, इस बार ये question आया था कि विच्वाद following are in agasthamala biosphere reserve, आपको बताना था, चुकि नाम बहुत कठीन है, इसको आप pause करके अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, फिलाल इसका answer है, ये पहला, नेयार, इदिल पेपरा, शेंडरुने wildlife sanctuary और कलकड मुंदन थिरोई tiger reserve, इसके अलावा, आपको थोड़ा सा basic information map पे भी होना चाहिए, कि agasthamala biosphere reserve कहा है, जिसके business पर, आप कुछ कम से कम guess कर पाओ, जैसे कि यहाँ पर आपने देखा होगा, कि why not wildlife sanctuary है, जो कि यहाँ पर नहीं मिलती है, इसके अलावा, आपने इस option को easily eliminate कर दिया होता, लेकिन फिर भी, नागार्जून सेरी सैलम भी, आप बहुत easily तर से आप इनको eliminate करने की capability रखोगे, अगला article है हमारा S-400 system से related, news में इसलिए रहा है, क्योंकि इंडिया ने रशिया से S-400 air defense missile system को खरीदने की बात की थी, और ये पूरा का पूरा deal जो है, ये लगबग लगबग 5 billion dollar का deal है, इसके अंदर हम लोग 4 S-400 missile system को खरीदना चाहते है इस missile system को हम लोग triumph missile system के नाम से भी जानते हैं, ये एक प्रकार का mobile और surface to air missile system है, और इसका range लगबग 400 km से जादा ही है, इसके अलामा इसकी सबसे बड़ी खुबी ये है, कि ये एक ही बार में बहुत सारे targets को engage कर सकता है, और अगर वो targets अलग-अलग nature के हैं, तो भी वो उन स engage करने का मतलब ये है, कि वो सब को target कर सकता है, यहाँ पर एक साथ ये लगबग-लगबग SSS 100 airborne target को track कर सकता है, और उन में से ये 6 को simultaneously engage भी कर सकता है, मतलब target करके इनको destroy भी कर सकता है, बात करें कि US का क्या stand रहा है, इस S 400 deal के चलते हमेशा से, तो अभी हाल-फिलाल में ही इ US यही बोलता था, कि हम इंडिया को ये deal साहिन नहीं करने देंगे, क्योंकि हमने इंडिया के साथ Cards Act Sign किया है, जो कि countering America's adversaries through sanction act, इसके अंदर में वो ये बोलते थे कि अगर रशिया से कोई भी missile system आता है, तो वो US के इन systems के against में काम कर सकता है, इसी लिए वो इस critical information को ना ह नहीं वो चाहते हैं कि इंडिया जैसे country जिसके साथ हमने Cards Act Sign किया है, वो रशिया से कोई भी ऐसा missile system को खरीदे, अगला article हमारा सहरियास tribe से है, ये एक प्रकार के particularly vulnerable tribal group है, ये news में इसलिए रहे हैं क्योंकि इस reason में, जो कि सहरियास tribe का पूरा reason है, वहाँ पर हम बहुत सहरियास की थूड़ी से और बात की जाए, तो ये basically मद्ध प्रदेश के काफी district और राजिस्थान के बरन district में पाय जाते हैं, इसके अलावा मद्ध प्रदेश की government ने इनको इनकी extra backwardness से special backward tribe का भी दर्जा दिया हुआ है, इस्पेसिफिकली अगर हम particularly vulnerable tribal group की बात करें, तो य ये एक प्रकार का ऐसा marginalized section है, जो कि इंडिया के scheduled tribes के अंदर में आता है, ऐसा नहीं है कि इसको constitution में ये नाम दिया गया है, या फिर इसको constitutionally recognized किया गया है, ये तो government of India का एक basic classification है, जिसके basis पर वो in communities के लिए कुछ अच्छा काम करना चाहते थे, कुछ अलग से इनके conditions को improve करन ये relatively isolated group होते हैं, educationally, socially और economically backward group होते हैं, जो कि सुख सवविदाओं से काफी दूर अपने habitat को देखते हैं और वहीं पर ये अपना जिन्दगी जीते हैं, अगर कुछ basic criteria की बात करें, जिसके basis पर government of India इनको PBTGs declare करती है, उसमें से पहला है pre agricultural level of technology, दूसरा, इनका population हमेशा से decline ह होता हुआ दिखेगा, या फिर stagnant दिखेगा, इनके अंदर literacy बहुत ही कम होगी और इनके economic का level भी काफी subsistence होगा, मतलब की बहुत ही basic level होगा, इंडिया में overall ऐसे 75 PVTGs को list किया गया है, जिसमें सबसे जादा amount हमको odysi state में देखने को मिलता है 13, इसके बाद आंद प्रदे जो है वो 18 state और एक union territory में reside करते हैं, अब यह statement हमें पता नहीं है, इसलिए हम इसको थोड़ा सा छोड़ते हैं, थोड़ी दिर के लिए wait करते हैं, बाकि statement पढ़ते हैं, इनका stagnant और declining population एक criteria जिसके बैसे पर PVTGs हम select करते हैं, तो यह बिल्कुल साइज statement है, दूसरा कि इंडि 75 PVTGs हैं, यह option गलत हो गया, अब इस option को eliminate करके देखते हैं, क्या हमारा answer मिलता है क्या, 30 में भी है, 30 में भी है, 30 में भी है, 30 में भी है, तो हमारा answer तो मिल गया है, और इसके basis पर ही हम छोटे-छोटे information के basis पर भी हम, अगर हमको पहला और चौथा statement नहीं भी पता था, कि Irular और Konda Ready Tribe जो है, वो PVTGs में include हैं की नहीं है, वो UPSC हम से चाहती भी नहीं है, कि हम इसको याद करके जाएं, हमें के वल इतना पता होना चाहिए कि, इंडिया में 75 PVTGs हैं, जिसके basis पर हमने यह option को eliminate किया, और हम अपना answer ticker करके चले हैं, ठीक है, तो इस basis पर आपको थोड़ को publish किया है, इसके highlights ही बात करें, तो इसने basically focus तो यही किया है, कि अभी हाल फिलाल के situation में यही देखने को मिल रहा है, कि बड़ी-बड़ी global economies आपस के interconnections को improve कर रही है, इस digital economy के चलते, लेकिन problem की बात यह है, कि इस digital economy के rapid growth से, हमें skewed growth दिख रहा है, या फिर एक certain section of word है, जह पर यह potentials को reap किया जा रहा है, मतलब कि जो benefit है, वो overall सभी को equal amount में नहीं मिल रही है, जैसे कि US and China जो है, वो लगबग-लगबग सभी blockchain technology के patents का 75% account करते हैं, इसके लावा जितने भी internet of things होते हैं, इसमें भी 50% का share US और चाइना का है, इसके लावा public cloud computing में भी पूरे word market में इन इन लोगों ने काफी हद तक इन सब चीज़ों पर एक आधिकार जमाया हुआ है, इंडिया भी इस पूरे race में 9th highest e-commerce sale के business पर जाना जगया है, ये जो 9th highest e-commerce sale है, ये इंडिया के GDP का 15% show करता है, इसके लावा इस report में ये भी बोला गया है, कि अगर ऐसी developing countries को अपने यहा mandatory data localization की तरफ push करें, इसका मतलब ये है कि जैसे कि हम Facebook देखते हैं, या फिर Uber देखते हैं, ये सब क्या करते हैं, कि हमारे basic informations को अपने country में restore करते हैं, बड़ा सा इनका एक arena होता है, जहां पर ये सभी data store करते हैं, अगर हम इन सभी data के storing पर थोड़ी सी पाबंदी लगाएं, और developing country बोलें, कि जो भी data हमारे country का है, वो हमारे country में ही रहेगा, उसको store करने के लिए बाहर का ऐसा कुछ भी infrastructure डेवलप नहीं किया जाएगा, इसके बैसिस पर हम अपने यहां भी digital economy report के अंदर में, या फिर पूरे digital economy में इजाफ़ा पा सकते हैं, अगर हम इन specifically बात करें, अंकटाड की, तो ये एक प्रकार का United Nation General Assembly का permanent intergovernmental body है, इसको 1964 में establish किया गया था, और इसका headquarters जिनेवा Switzerland में है, जो की UN Secretariat का एक part है, इसके अलावा इसका basic काम क्या है, इसका basic काम यही है, कि जो भी developing countries होती है, उनको अगर कोई भी trade से related, investment से related, या फिर development से related कोई issue होता है, तो उन problems को ये handle करने का काम करती है, UNCTAT, ये कुछ और भी reports है, जो कि UNCTAT के द्वारा publish किये जाते है, Information and Economy Report, World Economic Situation and Prospect Report, Trade and Development, World Investment, The Least Development Countries, Technology and Innovation, Commodities and Development Report, आप इनको slide post करके आराम से पढ़ सकते हो, हमारा अगला article Space Physics Laboratory से है, ये laboratory का parent agency, Vikram Sarabhai Space Center है, ये news में इसलिए रहा है, क्योंकि य ये laboratory लगातार, चंद्रयान 2 mission के अंदर, Vikram Lander के साथ, contact establish करने के लिए effort लगाते जा रहा है, और इसके business पर ये Vikram को trace करने की कोशिश कर रहा है, जिससे की वापस से ये connection establish हो सके, ये इसलिए भी important है, क्योंकि जो भी 14 payloads हम देख रहे हैं, चंद्रयान 2 mission के अंदर में, उसक इसके अंदर के 4 payloads जो हैं, वो इसी laboratory के द्वारत दिये गए हैं, इसके अलावा, इसका location के तिरुवनंद पुरम हैं, और ये क्या काम करता है, basically ये research conduct करता है, lower और upper atmosphere में, ionosphere में, magnetosphere में, या फिर दूसरे solar system bodies के लिए, इसके अलावा, इसके पास कुछ state of the art technologies हैं, जिसके व board, shifts and aircraft को use करके भी कुछ experiment करता है, इसके कुछ अपने satellite payloads भी होते हैं, जैसे की चंदरयान 2 mission के अंदर में हम देख रहे हैं, जो की अपने-पने task के लिए जाने जाते हैं, तो आज के lecture में बस इतनी ही discussion थी, thank you very much for listening it very patiently, have a nice day.